अगर आप यहाँ से ब्रेक एडजस्ट करके ब्रेक को टाइट करने का कोशिश कर रहे हैं, अगर हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं होता है तो फिर आपको क्या करना है। सो गाइस, क्या आप जानते हैं साइकिल का ब्रेक में ये जो बोल्ट लगा हुआ रहता है गाइस, ये बोल्ट का नाम है गाइस एडजस्ट बोल्ट है। और ये बोल्ट क्यों दिया जाता है ब्रेक एडजस्ट करने के लिए, आप लोग ऑलरेडी जानते हैं। तो लेकिन रुकिए एक मिनट, ये वीडियो को पूरा कंप्लीट देखे, बहुत ही ज़्यादा नॉलेज आप लोग को मिलने वाला है। तो जैसा कि आप देख पा रही है, आपका फ्रंट ब्रेक हो गया, ये आपका रियर ब्रेक हो गया। तो दोनों ही ब्रेक को हम आप लोग को दिखाते हैं। देखिए ये ब्रेक पूरा लूज है और ये ब्रेक हम आप लोग को दिखाते हैं रियर ब्रेक, ये भी ब्रेक देखिए पूरा लूज है जैसा कि देख पा रहे हैं। लेकिन गाइस बताना चाहेंगे, अगर आप यहां से ब्रेक एडजस्ट करके ब्रेक को टाइट करने का कोशिश कर रहे हैं, अगर हो जाता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं होता है तो फिर आपको क्या करना है। तो इसके ऊपर में बहुत सारे ऐसे हमारे डियर सब्सक्राइबर हैं, व्यूअर्स हैं जो कि हमें comment किए थे, तो उन्हीं लोगों का आधार पर हम ये वीडियो को बना रहे हैं, आप लोग को बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, आप लोग का कीमती समय ज़्यादा ना लेते हुए। सो गाइस, उससे पहले हम आप लोग को बताना चाहेंगे, अगर आपका साइकिल का ब्रेक क्लच अगर टूट जाता है किसी भी कारण से, फ्रंट एंड रियर, अगर आप अपना साइकिल में न्यू ब्रेक क्लच लगाना चाहते हैं तो कौन सा ब्रेक क्लच लगाना सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा जो कि लॉन्ग लास्ट तक चलेगा, कभी भी कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं आएगा। सो गाइस बताना चाहेंगे, जैसा कि ये साइकिल में आप देख पा रहे हैं तो इसमें देखिए अलॉय क्लच लगा हुआ है, ठीक है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो फ्रंट एंड रियर ये आपका जो है एक जोड़ा आता है, यानी एक सेट में ही आता है अलॉय क्लच। तो ये जो क्लच है गाइस, ये आपका बहुत ही ज़्यादा मजबूत और स्ट्रॉन्ग क्लच होता है, जल्दी टूटता नहीं है, बहुत ही बेस्ट क्लच होता है गाइस साइकिल में। अगर आपका साइकिल का ब्रेक क्लच किसी भी कारण से टूट जाता है या पहले से अगर आपका साइकिल में प्लास्टिक वाली लीवर क्लच लगा हुआ है तो ये क्लच अगर आप हटा करके अगर आप बेस्ट क्लच लगाना चाहते हैं तो ये लोहे वाली क्लच आप लगा सकते हैं, जिसे अलॉय क्लच बोले जाते हैं। अगर आपको ऑफलाइन मिल जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर आपको ऑफलाइन नहीं मिलता है तो ऑनलाइन का हम नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए हैं, आप वहां से ऑनलाइन खरीद सकते हैं। अगर आपको ऑफलाइन मिलता है ज़्यादा बेस्ट रहेगा, कोई भी साइकिल शॉप में आपको मिल जाएगा। और किस कंपनी का लेना चाहिए ये अलॉय क्लच तो आप लोग को बताते हैं। जैसा कि ये क्लच में आप देख पा रहे हैं, तो ये देखिए आपका धारा कंपनी का क्लच है गाइस, ठीक है, इसमें लिखा हुआ। तो अगर आप धारा कंपनी का लेते हैं तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, क्योंकि ये आपका एक बेस्ट ब्रांड है साइकिल पार्ट्स में। इसमें एक चीज़ और हम आप लोग को क्लियर करेंगे, कोई कोई पार्ट्स ऐसा होता है जो कि धारा कंपनी में सही नहीं होता, बाकी सभी पार्ट्स सही होता है। और एक खास बात बताना चाहेंगे ये अलॉय क्लच में, जैसा कि ये अलॉय क्लच देख रहे हैं आपको सभी साइकिल में लग जाएगा, आपको जनरल अलॉय क्लच हो गया। लेकिन गाइस इसी में एक आपका लॉन्ग ब्रैकेट में आता है, ठीक है, लॉन्ग ब्रैकेट में जो कि पावर ब्रेक के लिए स्पेशलिस्ट होता है। अगर आपका कैलिपर ब्रेक का साइकिल है, जैसा कि देख पा रहे हैं ये आपका कैलिपर ब्रेक का साइकिल है। अगर आपका साइकिल में पावर ब्रेक लगी हुई है और पावर ब्रेक में ये क्लच लगाना चाहते हैं अलॉय क्लच जो कि मेटल वाली है, तो आप लगा सकते हैं, लेकिन आपको लॉन्ग ब्रैकेट वाली लगाना है। ये जो ब्रैकेट देख रहे हैं आपका लॉन्ग होना चाहिए, यानी लंबा ब्रैकेट वाली आपको लगाना है, इस तरह छोटा ब्रैकेट वाली नहीं लगानी है। आपका जो है कैलिपर ब्रेक में काम आता है, सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगा। अगर आप पावर ब्रेक में लगाते हैं तो जैसा कि आपको बताया लॉन्ग ब्रैकेट में लगाना है। अब चलिए हम आप लोग को बताते हैं ब्रेक एडजस्ट के बारे में। सो गाइस अब हम आप लोग को बताते हैं ब्रेक एडजस्ट कैसे करना है। सो गाइस जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर, जैसा कि हम आप लोग को बताएं ब्रेक एडजस्ट वाला बोल्ट लगा हुआ है। तो कई बार क्या होता है कि ये एडजस्ट बोल्ट जो है आपका स्लिप रहता है, ठीक है। तो चलिए हम आप लोग को दिखाते हैं फ्रंट ब्रेक हम पहले एडजस्ट करके हार्ड करते हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं ये आपका लूज है, ठीक है।
ब्रेक को एडजस्ट किस तरह से करना है, इस तरह से लीवर को आपको प्रेस करना है। लीवर प्रेस करने के बाद ये आपको केसिंग को पकड़ना है, ठीक है, केबल को। उसके बाद आपको जो है लीवर को छोड़ना है और इसे आपको बाहर निकालना है। जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर फॉल्स हो गया, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो एडजस्ट बोल्ट है इसे आपको लूज़ करना है, ये आपका आसानी से लूज़ हो जाएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखिए ये आपका लूज़ हो गया। लूज़ होने के बाद क्या करना है, ये जो एडजस्ट नट आप देख रहे हैं बोल्ट में लगा हुआ, इसे आपको इस तरह से लूज़ करना है। ये देखिए ये आपका लूज़ हो गया। और उसके बाद जब हम ब्रेक को प्रेस कर, देखिए ब्रेक भी हमारा हार्ड हो चुका है, ठीक है, और यहाँ पर एडजस्ट के द्वारा, ठीक है, ये हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद आपको बताना चाहेंगे जब हम रियर ब्रेक कर रहे हैं एडजस्ट, देखिए आप लोग को दिखाते हैं, ये देखिए लीवर को हम प्रेस किए, उसके बाद वायर को बाहर निकाल रहे हैं, ये देखिए केसिंग को बाहर निकाले। उसके बाद जब हम ये एडजस्ट बोल्ट को खोल दिए, उसके बाद नट को खोल रहे हैं, ये देखिए नट को खोल दिए, उसके बाद ये कर दिए। उसके बाद जब हम ब्रेक को प्रेस कर रहे हैं तो ये देखिए स्लिप हो गया, अंदर चला गया। ये प्रॉब्लम होता है, इसका जो थ्रेड होता है वो थ्रेड आपका ख़राब हो जाता है। तो देखिए हम आप लोग को दिखाते हैं, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये देखिए ये जो थ्रेड आप देख रहे हैं इसका बोल्ट का ये आपका थ्रेड ख़राब हो जाता है, ठीक है। इसका थ्रेड ख़राब हो जाने के बाद ये प्रॉब्लम होता है, जब ब्रेक को प्रेस करते हैं तो ये आपका अंदर चला जाता है, जिस तरह से आप देख रहे हैं। तो ये प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है गाइस, तो आप लोग को बताते हैं। आपका ब्रेक क्लच का पास से एडजस्ट बोल्ट से अगर ब्रेक टाइट नहीं हो रहा है तो फिर आपको क्या करना है, इस तरह से आपको ब्रेक पंजा के पास में आ जाना है, रियर ब्रेक हो या फिर फ्रंट ब्रेक हो, ठीक है, कैलिपर पंजा के पास में आ जाना है। और यहाँ पर देखिए एक आपको एडजस्ट बोल्ट दिया जाता है, जो कि आपका थ्रेड इसका कभी भी ख़राब नहीं होता है। तो इसे आपको क्या करना है, इस तरह से रिम का अंदर में हाथ को आपको प्रेस करना है, अंदर डालना है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये दोनों लीवर को आपको प्रेस करना है, जैसा कि देख पा रहे हैं पंजा का। उसके बाद आपको ये बोल्ट को खोलना है इस तरह से। ये देखिए ये अगर आपका लूज़ रहेगा तो हाथ से हो जाएगा, अगर आपका टाइट रहेगा ये बोल्ट तो आपको स्पैनर का मदद लेना पड़ेगा। तो इस तरह से आपको जो खोलना है, ये देखिए ये खुल गया। उसके बाद हम ब्रेक को छोड़ दें, उसके बाद ब्रेक को प्रेस करके देखते हैं हार्ड हुआ है या नहीं हुआ है। तो गाइस तो ये देखिए हम ब्रेक को प्रेस कर रहे हैं तो देखिए थोड़ा सा हार्ड हुआ है, ज़्यादा नहीं, यानी ज़्यादा ब्रेक लूज था इसके वजह से। तो जितना लिमिट में होने का रहेगा उतना आपका ब्रेक हार्ड हो जाएगा। अगर नहीं होता है, अगर थोड़ा बहुत भी अगर ब्रेक हार्ड नहीं होता है ये एडजस्ट बोल्ट आपका लूज करने के बाद, तो फिर आपको क्या करना है, स्पैनर लेने के बाद ये ड्रॉ बोल्ट को आपको इस तरह से लूज़ करना है, ठीक है, ड्रॉ बोल्ट को लूज़ करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, इस तरह से एडजस्ट बोल्ट को जितना आप खोले तो उसको फिर से दोबारा टाइट कर देना है। और टाइट करने का तो वायर को आपको खींचना है इस तरह से पंजा को दबाते हुए, और इस तरह से आपको नट को टाइट कर देना है। ये ब्रेक आपका सही से एकदम टाइट हो जाएगा। अगर आपका ये एडजस्ट बोल्ट से नहीं होता तब आपको ये प्रोसेस करना है। अगर कहीं पर अगर आपका ब्रेक में प्रॉब्लम आ रहा है या फिर लूज़ हो चुका है और आपके पास स्पैनर नहीं है, साइकिल शॉप ले जाने का सुविधा नहीं है, नहीं हो पा रहा है, साइकिल को आप चला नहीं सकते हैं, तो आपको ये एडजस्ट बोल्ट के द्वारा किसी तरह से हार्ड कर लेना है। दोनों को मिला करके कर लेंगे तो आसानी से हो जाएगा। और एक चीज़ हम आप लोग को बताना चाहेंगे, जैसा कि हम आप लोग को बताएं ये आपका अलॉय क्लच है गाइस। तो इसमें देखिए गाइस इसका जो बोल्ट दिया हुआ है ये आपका मेटल का होता है, जो कि सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है। तो ये जो एडजस्ट बोल्ट है ये आपका जल्दी खराब नहीं होता, लॉन्ग लास्ट तक चलने वाला होता है। ये देखिए लीवर को हम प्रेस किए, लीवर को प्रेस करने के बाद बाहर करने के बाद आपको क्या करना है, ये बोल्ट को आपको इस तरह से खोलना है, ठीक है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो ये आपका थोड़ा सा हार्ड भी रह सकता है, थोड़ा सा लूज भी रह सकता है, तो आपको अपना हिसाब से देखना है और करना है। इस तरह से आपको खोल के और ये करना है, तो ये ब्रेक आपका टाइट हो जाएगा, जैसा कि देख पा रहे हैं। तो ये हालांकि जो हमारा थोड़ा सा टाइट है इसकी वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, अगर नहीं होता तो फिर आपको स्पैनर का मदद लेना पड़ेगा।
सो गाइस लास्ट और आखिर में एक चीज़ और हम आप लोग को बताना चाहेंगे, अगर आपके पास पावर ब्रेक वाली साइकिल है तो उसमें भी आपको सेम प्रोसेस रहेगा, जो कि आपको जो है ब्रेक क्लच में ही रहेगा। ब्रेक का जो साइकिल है उसका क्लच से ही आप एडजस्ट कर सकते हैं, ब्रेक को थोड़ा सा हार्ड कर सकते हैं, टाइट कर सकते हैं, उसमें आपको जो है नीचे में एडजस्ट बोल्ट नहीं दिया जाता है। तो आसानी से आपको देख करके कर लेना है, सेम प्रोसेस रहेगा। सो गाइस तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।